Google analytics accounts कैसे क्रिएट करते हैं, Google analytics में ब्लॉग सबमिट करके Google analytics सेटअप कैसे करते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, अगर आप एक blogger हैं या आपकी कोई वेबसाइट है तो आपको Google analytics में अपने ब्लॉग या वेबसाइट को सबमिट ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करके आप अपनी साइट ट्रैफिक पर नज़र रख सकते हैं, अपनी वेबसाइट की अलग अलग पोस्ट की परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हैं, आपकी वेबसाइट में विजिटर्स को क्या पसंद है और किस पोस्ट पर ट्रैफिक ज़्यादा है, इसकी जानकारी होना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसकी हेल्प से आप अपनी साइट पर ट्रैफिक को और भी ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसलिए आपको अपनी साइट की ट्रैफिक पर नज़र रखने के लिए एक ऐसे टूल की ज़रूरत पड़ेगी जो आपके विजिटर की हर एक मूवमेंट को ट्रैक कर सके। फॉर एग्जांपल, टोटल विजिटर्स की detail, new and old visitors percentage कितनी है, किस ब्राउज़र का यूज़ कितना हुआ, किस वेबसाइट से कितने विजिटर्स आए, कौन सी कंट्री से आए, टोटल पेज व्यू क्या है, और इसके अलावा भी बहुत कुछ स्टैटिक्स है जो आपको अपनी वेबसाइट के बारे में पता होना चाहिए, तभी आप अपने ब्लॉग या वेबसाइट को आगे तक ले जा सकते हैं। एकदम टारगेटेड जानकारी अपनी वेबसाइट या ब्लॉग में पोस्ट कर सकते हैं। और दोस्तों, अपने साइट विजिटर्स को ट्रैक करने के लिए जो सबसे बेस्ट टूल है वो है Google analytics. और Google analytics में अपना ब्लॉग या वेबसाइट सबमिट कैसे करते हैं, कंप्लीट सेटअप कैसे करते हैं, आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हो। तो चलिए दोस्तों, अब और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। आप चाहें तो कोई दूसरा ब्राउज़र भी ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद ब्राउज़र में आपको analytics dot google dot com के लिंक को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। तो गाइज, यहाँ पर आपको स्टार्ट मेजरिंग के इस बटन पर क्लिक करना है, जिसके बाद Google analytics में अकाउंट सेटअप करने का फर्स्ट स्टेप आपके सामने आएगा। तो गाइज, यहाँ पर आपको अकाउंट नेम की फील्ड में अपना अकाउंट नेम एंटर करना है। आप अपना नाम यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। नेम एंटर करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर जितने भी ऑप्शंस आपको शो हो रहे होंगे उन्हें इस तरह से टिक कर देना है। अगर गूगल प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज की जानकारी आप गूगल के साथ शेयर नहीं करना चाहते हैं तो इसे अनटिक रहने दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है और नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट इंटरफेस में प्रॉपर्टी सेटअप करने का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो गाइस, यहाँ पर आपको प्रॉपर्टी नेम में अपनी वेबसाइट का नाम एंटर करना है। जो भी आपकी वेबसाइट का नाम है उसे आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट का यूआरएल एंटर नहीं करना है, बल्कि जिस नेम से आपने वेबसाइट क्रिएट की है वो नाम आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको रिपोर्टिंग टाइम जोन सेट करना है। इसके लिए पहले यहाँ पर आपको कंट्री के ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके अपनी कंट्री को सिलेक्ट करना है। अगर आप इंडिया से हैं तो यहाँ पर आपको इंडिया को सिलेक्ट करना है और इंडिया सेलेक्ट करते ही इस तरह से इंडिया का रिपोर्टिंग टाइम जोन यहाँ पर सेट हो जाएगा। इसके बाद करेंसी ड्रॉप डाउन पर क्लिक करके आप अपनी कंट्री की करेंसी सिलेक्ट कर सकते हैं। वैसे मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यहाँ पर आप यूएस डॉलर को ही सिलेक्ट रहने दीजिए, क्योंकि गूगल अपने यूजर्स को यूएस डॉलर में ही पेमेंट करता है।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको शो एडवांस्ड ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद यूनिवर्सल analytics प्रॉपर्टी क्रिएट करने का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको इस टॉगल बटन को इनेबल करना है, जिसके बाद वेबसाइट एड्रेस एंटर करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी वेबसाइट का प्रोटोकॉल सेलेक्ट करना है। अगर आप एच टी टी पी एस का यूज़ करते तो यहाँ पर आपको H T T P S select करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको डब्ल्यू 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 डॉट के साथ अपनी वेबसाइट का यू आर एल एंटर करना है। वेबसाइट एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे अपनी वेबसाइट के लिए Google analytics प्रॉपर्टी क्रिएट करने के लिए। पहला जो ऑप्शन है वो बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्टेड रहता है, जिसके थ्रू आप अपनी वेबसाइट के लिए दो Google analytics प्रॉपर्टी क्रिएट कर सकते हैं, analytics फोर और यूनिवर्सल analytics. तो दोस्तों इनमें आपको create a universal analytics property only option को सिलेक्ट करना है और नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। बाद में आप अपनी वेबसाइट के लिए दो analytics प्रॉपर्टी क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी बिजनेस डिटेल एंटर करनी है। इसके लिए यहाँ पर आपको इंडस्ट्री कैटेगरी के ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है और अपनी वेबसाइट की कैटेगरी सेलेक्ट करना है। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आता है तो यहाँ पर अदर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको अपना बिजनेस साइज सेलेक्ट करना है। अगर आप बिगिनर है तो यहाँ पर स्मॉल ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं, इससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप अपनी वेबसाइट में कौन-कौन से मेजरमेंट्स को चेक करना चाहते हैं। यहाँ पर आपको सभी ऑप्शंस को वन बाय वन करके सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप अपनी वेबसाइट के लिए किसी एप्लीकेशन का यूज़ नहीं करते हैं तो इस ऑप्शन को अनचेक रहने दीजिए, बाकी सभी ऑप्शंस को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको क्रिएट ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद एक पॉपअप विंडो ओपन होगी। तो गाइस इसमें आप Google analytics की टर्म्स एंड सर्विसेज को देख सकते हैं। तो दोस्तों इन सभी टर्म्स एंड सर्विसेज को आपको एग्री करना है। इसके लिए यहाँ पर आपको इस चेक बॉक्स को सिलेक्ट करना है और I agree option पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद एक पॉपअप विंडो ओपन होगी। तो गाइज यहाँ पर ईमेल कम्युनिकेशन के लिए आपसे पूछा जाएगा। तो गाइज अगर आप इनमें से किसी भी तरह की कन्वर्सेशन अपनी ईमेल आईडी पर नहीं पाना चाहते तो यहाँ पर सभी ऑप्शंस को अनटिक कर दीजिए। इसके बाद सेव ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह से Google analytics में आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पर आप अपने Google analytics अकाउंट की ट्रैकिंग आईडी देख सकते हैं, जिसे आप अपने blogger Blog में सबमिट करके अपने blogger Blog का पूरा स्टैटिक्स Google analytics में चेक कर सकते हैं। और इसके जस्ट नीचे आप ग्लोबल साइट टैग देख सकते हैं, जिसे आप अपने wordpress Blog में सबमिट कर सकते हैं और अपने wordpress Blog का पूरा मेजरमेंट डेटा Google analytics में चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपका Blog blogger platform पर है तो यहाँ पर आपको ट्रैकिंग आईडी को सिलेक्ट करके कॉपी कर लेना है और इसके बाद आपको अपने blogger Blog में लॉगिन करना है और blogger डैशबोर्ड के लेफ्ट साइड मेन्यू में सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है और blogger की सेटिंग्स में आप यहाँ पर यह ऑप्शन देख सकते हैं Google analytics मेजरमेंट आईडी, इस पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद एक पॉपअप ओपन होगा। तो इसमें कॉपी किया हुआ ट्रैकिंग आईडी आपको पेस्ट करना है और सेव ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका blogger blog Google analytics account में सबमिट हो जाएगा और अब आप अपने blogger Blog का पूरा analytics अपने Google analytics अकाउंट में चेक कर सकते हैं। अब अगर दोस्तों आपका Blog wordpress platform पर है तो आपको अपने wordpress Blog में लॉगिन करना है और wordpress डैशबोर्ड के लेफ्ट साइड मेन्यू में अपीयरेंस ऑप्शन पर आपको टच करना है और थीम एडिटर ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद आपके wordpress Blog का थीम एडिटर ओपन हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको राइट साइड मेन्यू में थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और थीम हेडर के इस ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद थीम हेडर एडिट करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको टॉप साइड में क्लिक करके कंट्रोल एफ की प्रेस करनी है और इसके बाद सर्च बॉक्स में आपको स्लैश हेड टाइप करके एंगल ब्रैकेट को क्लोज करना है और एंटर प्रेस कर देना है, जिसके बाद आप सबसे पहले वाले क्लोजिंग हेड टैग में पहुंच जाएंगे। तो गाइज यहाँ पर आपको इस क्लोजिंग हेड कोड से जस्ट पहले Google analytics का ग्लोबल साइट टैग एंटर करना है। इसके लिए आपको वापस Google analytics में आना है और यहाँ पर इस ग्लोबल साइट टैग को कॉपी कर लेना है और wordpress में क्लोजिंग हेड कोड के जस्ट ऊपर पेस्ट कर देना है। कोड पेस्ट करने के बाद अब आपको बॉटम साइड में आना है और अपडेट फाइल के इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद आपका wordpress Blog आपके Google analytics अकाउंट से लिंक हो जाएगा और आप इजीली अपने wordpress Blog का पूरा स्टैटिक्स अपने Google analytics अकाउंट में चेक कर सकते हैं और अपना Google analytics अकाउंट चेक करने के बाद अपने ब्लॉग में इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, अपने विजिटर्स के अकॉर्डिंग, उनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग पोस्ट पब्लिश कर सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने blogger Blog या फिर wordpress Blog को Google analytics में सबमिट कर सकते हैं, अपने ब्लॉग को काफ़ी आगे तक ले जा सकते हैं। Google analytics में अपने ब्लॉग का पूरा स्टैटिक्स कैसे चेक करते हैं इसके बारे में हम आगे किसी और वीडियो में जानेंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।